हेलो क्लास सेवन्थ, कैसे हैं आप सब। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे class 7 science का चैप्टर नंबर 10 और चैप्टर का नेम आप देखो, जीवों में श्वसन। तो इस वीडियो में हम इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स को सॉल्व करेंगे और अगर आपने चैप्टर पढ़ लिया है तो आपको काफ़ी अच्छी तरह क्वेश्चन आंसर समझ में आ जाएंगे, लेकिन अगर आपने नहीं भी पढ़ा है तो मैं काफ़ी हद तक यहाँ पर आपको क्वेश्चन आंसर समझाने की कोशिश करूँगा। ठीक है, तो वीडियो को करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले देखो प्रश्न आता है आपके पास, प्रश्न एक अभ्यास में, कोई धावक, धावक यानी कि जो रनर्स होते हैं, ठीक है, जो दौड़ लगाते हैं, ठीक है, धावक दौड़ समाप्त होने पर सामान्य से अधिक तेजी से गहरी सांसें क्यों लेता है? आपने देखा होगा जब कोई दौड़ता है, ठीक है, दौड़ के आया तो क्या करता है, बहुत तेजी से सांसें लेना स्टार्ट कर देता है, तो वो क्यों लेता है? तो देखो, जब कोई धावक दौड़ता है तो वह पहले अत्यधिक व्यायाम करता है, ठीक है। अब देखो कोई अगर दौड़ने जा रहा है, ठीक है, तो वो पहले क्या करेगा, थोड़ी सी एक्सरसाइज करते हैं, ठीक है, इससे इसलिए उसे ऊर्जा की अधिक आवश्यकता होती है। अब देखो जब वो दौड़ा फिर उसके बाद दौड़ा, जब दौड़ने में क्या होगी, उसकी एनर्जी ज़्यादा यूज़ होगी, ठीक है, वेस्ट नहीं बोल सकते यहाँ पर, क्योंकि दौड़ जो धावक होता है उसका काम ही दौड़ना होता है, ठीक है, तो यहाँ पर उसकी यूज़ हुई। अब क्या हुआ, अपनी ऊर्जा को पूरा करने के लिए उसे अधिक ऑक्सीजन की आवश्यकता होगी। अब देखो जैसे वो दौड़ रहा है, ठीक है, तो उसको अपनी ऊर्जा जो है उसको पूरी करने के लिए उसको ज़्यादा ऑक्सीजन की ज़रूरत होगी, इसलिए वो तेज़ी से सांस लेता है, ठीक है। इसलिए ऊर्जा की आवश्यकता को पूरा करने के लिए धावक दौड़ समाप्त होने पर सामान्य से अधिक तेज़ी से गहरी सांस लेता है, ठीक है। और यहाँ तक कि दौड़ते वक्त भी जो धावक होता है वो तेज़ी और गहरी सांसें लेता है। अब देखो प्रश्न दो है, वायवीय और अवायवीय श्वसन के बीच आपको समानताएं तथा अंतर बताने हैं, ठीक है। तो देखो समानताएं क्या होती है, दोनों प्रकार के श्वसन में ऊर्जा निर्मुक्त होती है, ठीक है। दोनों प्रकार के जो श्वसन होते हैं वायवीय और अवायवीय, दोनों में ऊर्जा निर्मुक्त होती है, यानी कि ऊर्जा का निर्माण होता है, आप एक तरह से समझ के चलो। फिर दोनों क्या होती हैं, कोशिकीय प्रक्रम है, दोनों कोशिकाओं में होती हैं, ठीक है। दोनों प्रकार के प्रक्रमों में ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का विनिमय होता है, ठीक है, ये भी याद रखना। फिर देखो वायवीय तथा अवायवीय श्वसन में अंतर आपको बताया है यहाँ पर। तो देखो वायवीय श्वसन में क्या होता है, यह प्रक्रम ऑक्सीजन की उपस्थिति में होता है, ठीक है। जो वायवीय श्वसन होता है ये ऑक्सीजन की उपस्थिति में होता है। ग्लूकोज का पूर्ण ऑक्सी, यहाँ पर आप देखो ऑक्सीकरण होता है, ठीक है, ग्लूकोज जो होता है, ठीक है, उसका पूरी रूप से ऑक्सीकरण होता है और इस प्रक्रम में अधिक ऊर्जा बनती है, तो ये भी याद रखना, ठीक है। और एक तरह से मैं आपको बताऊं, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि वायवीय और अवायवीय श्वसन में समानताएं और अंतर बताओ, ठीक है। और यह प्रकार, यह प्रकार क्या होता है, माइटोकॉन्ड्रिया तथा कोशिका द्रव्य में होता है, ठीक है। यह प्रक्रिया लिखोगे आप यहाँ पर, प्रकार नहीं, यह प्रक्रिया माइटोकॉन्ड्रिया और कोशिका द्रव्य में होता है। फिर देखो अवायवीय श्वसन, तो यह प्रक्रम ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होता है, ठीक है, यहाँ पर मतलब ऑक्सीजन की जरूरत नहीं होती, ग्लूकोज का पूर्ण ऑक्सीकरण नहीं होता, ठीक है, पूरी रूप से ग्लूकोज ऑक्सीकरण नहीं होता और इस प्रक्रम में कम ऊर्जा बनती है, ठीक है। और यह प्रक्रम, प्रकरण केवल कोशिका द्रव्य में होता है, तो ये भी याद रखना। अब देखो आगे है प्रश्न तीन है, जब हम अत्यधिक धूल भरी वायु में सांस लेते हैं तो हमें छींक क्यों आती है। देखो जहाँ पर आप देखा, जहाँ पर बहुत सारी धूल धक्कड़ होती है तो वहाँ पर हम जब सांस लेते हैं तो हमें छींकें आने लग जाती है, क्यों आती है? तो देखो जब हम श्वास लेते हैं तो धूल कण हमारे नथुनों से, नथुनों यानी कि नाक के जो दो छेद होते हैं, ठीक है, नथुनों से नासा गुहा में चली जाती है, ठीक है। अब जब जब आप सांस ले रहे हो तो धूल धक्कड़ भी तो जाएगी, ठीक है, वहाँ पर आसपास की। फिर नासा गुहा से वायु श्वास नली से होकर हमारे फेफड़ों में जाती है। अब वो फिर वो हमारे फेफड़ों में जाएगी और ऐसे कण जब नासा गुहा के पार चले जाते हैं तो ये क्या होते हैं, ये गुहा की कोमल परत को उत्तेजित करते हैं। अब देखो हमारी जो गुहा के अंदर एक कोमल यानी कि सॉफ्ट सी एक लेयर होती है ना, उस पर ये क्या करते हैं, उत्तेजित करते हैं, यानी कि उधर खुजली टाइप की हमें होने लगती है, जिसके कारण क्या होता है, जिसके परिणाम स्वरूप हमें छींक आती है। अब फिर क्या होता है, फेफड़े हमारे सिकुड़ते हैं और एकदम से हवा को बाहर छोड़ते हैं ताकि वो जितने भी धूल के कण हैं वो सब नाक से व फिर नथुनों से हमारे बाहर आ जाए, ठीक है। देखो छींकने से अवांछित कण वायु के साथ बाहर निकलते हैं और इस प्रकार केवल स्वच्छ वायु हमारे शरीर में प्रवेश कर पाती है। अब देखो आगे देखो, तीन परख नलियां आपको लेनी है प्रश्न चार में, ठीक है। प्रत्येक को तीन दशमलव चार भाग तक जल से आपको भर लेना है, यानी कि तीन परख नलियां लेनी है, ठीक है। टेस्ट ट्यूब जिन्हें आप बोलते हैं, उसके तीन बाई चौथाई भाग को आपको भर लेना है, ठीक है। यानी कि अगर आप परख नली के चार टुकड़े करोगे, मतलब लेयर बनाओगे, तो उसमें से तीन टुकड़े लगभग उसमें पानी भर देना है आपको, ठीक है। इन्हें ए बी सी, ए बी तथा सी द्वारा चिन्हित आपको कर लेना है। परख नली एक में आपको घोंघा डालना है, ठीक है। घोंघा आपने देखा होगा, कीड़ा। परख नली बी में आपको कोई जलीय पादप रखना है और सी में एक घोंघा और पादप दोनों को आपको रखना है। किस परख नली में कार्बन डाइऑक्साइड की सांद्रता सबसे अधिक होगी? तो देखो परख नली एक में क्या हो, ए में हमने केवल सिर्फ घोंघा डाला है, ठीक है। तो ए में केवल घोंघा है और यह कार्बन डाइऑक्साइड गैस छोड़ता है, ठीक है। घोंघा क्या करता है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस को छोड़ता है, क्योंकि घोंघा एक जीव है, ठीक है, जो क्या करता है, ऑक्सीजन को लेता है, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ता है। परखनली बी में एक जलीय पादप है और यह प्रकाश संश्लेषण क्रिया के लिए परखनली में से कार्बन डाइऑक्साइड गैस ले रहा है। अब क्या करता है, पेड़ क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड गैस को अंदर लेते हैं, ठीक है। सी में देखो, सी में दोनों घोंघा तथा जलीय पादप हैं। जलीय पादप घोंघा द्वारा छोड़ी गई कार्बन डाइऑक्साइड को, गैस को लेता है और इसलिए परखनली ए में कार्बन डाइऑक्साइड की सांद्रता सबसे अधिक होगी, क्योंकि देखो यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड को लेने वाला कोई नहीं है, सिर्फ यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ी जा रही है, किसके द्वारा, घोंघे के द्वारा, ठीक है। बाकी यहाँ पर तो कार्बन डाइऑक्साइड को पेड़ ले ले रहा है प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में, और यहाँ पर क्या हो रहा है, जो घोंघा कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ रहा है उसको पादप ले ले रहा है, ठीक है, सी में। अब देखो प्रश्न पाँच है, सही उत्तर पर आपको टिक लगाना, ठीक है, यानी कि चिन्ह लगाना। तो देखो तिलचट्टों के शरीर में वायु प्रवेश करती है उनके किसके द्वारा, श्वास रंध्रों के द्वारा। तो ये भी याद रखना, ये भी बहुत बार आ जाता है एग्जाम में, ठीक है। फिर देखो अत्यधिक, यहाँ पर आप देखो व्यायाम करते समय हमारी टांगों में इस पदार्थ के संचयन के कारण ऐंठन होती है, किसके कारण, तो देखो यहाँ पर लैक्टिक अम्ल के कारण, ठीक है, ये भी याद रखना।
फिर देखो किसी सामान्य वयस्क जो व्यक्ति होता है कि विश्राम अवस्था में औसत श्वसन की दर क्या होती है, पंद्रह से अट्ठारह मिनट, ठीक है, औसत श्वसन की दर। अब देखो यहाँ पर आप देखो उच्च श्वसन के समय पसलियाँ क्या करती हैं, तो देखो यहाँ पर आप लिखोगे नीचे की ओर गति करती हैं। फिर देखो कॉलम ए में दिए गए शब्दों को आपको कॉलम बी से मिलान करना है, तो देखो कॉलम ए में आपको दिया है यीस्ट, तो ये क्या करता है, ये है अल्कोहल, ठीक है। डायफ्राम वक्ष गुहा, फिर आप देखो त्वचा, तो केंचुआ, केंचुआ क्या करता है, त्वचा से सांस लेता है, ठीक है। फिर देखो पत्तियां, ये रंध्र के द्वारा सांस लेती हैं, मछली क्लोम के द्वारा, और मेंढक फेफड़े और त्वचा के द्वारा। फिर आगे देखो अगला है आपके पास प्रश्न सात, बताइए कि निम्नलिखित वक्तव्य सत्य हैं अथवा असत्य, यानी कि आपको एक तरह से मान के चलो ट्रू फॉल्स आपको बताए गए हैं यहाँ पर। तो देखो पहला यहाँ पर आपके पास क है, व्यायाम करते समय व्यक्ति की श्वसन की श्वसन दर धीमी हो जाती है, ठीक है। व्यायाम करते समय जो व्यक्ति होता है उसकी श्वसन दर धीमी हो जाती है, तो देखो इसका उत्तर आप लिखोगे असत्य, ठीक है। फिर देखो व्यक्ति व्यायाम करते समय व्यक्ति की श्वसन, अच्छा ठीक है, व्यायाम करते समय हम क्या करते हैं, हम लंबी लंबी सांसें लेते हैं, ठीक है। पादप में प्रकाश संश्लेषण केवल दिन में जबकि श्वसन केवल रात्रि में होता है, तो ये आप लिखोगे असत्य। देखो पादप में प्रकाश संश्लेषण केवल दिन में होता है लेकिन श्वसन केवल रात में होता है। फिर देखो मेंढक अपनी त्वचा के अतिरिक्त अपने फेफड़ों से भी शोषण करते हैं, तो इसमें आप लिखोगे सत्य। फिर देखो मछलियों में श्वसन के लिए फेफड़े होते हैं, तो इसे आप लिखोगे असत्य, क्योंकि मछलियाँ तो कैसे लेती हैं, क्लोम जो गिल्स होती हैं उनकी, ठीक है। चौ देखो अंतः श्वसन के समय वक्ष गुहा का आयतन बढ़ जाता है, तो इसे आप लिखोगे सत्य। फिर देखो प्रश्न आठ है आपके पास, दी गई पहेली में प्रत्येक वर्ग में जीवों के श्वसन से संबंधित हिंदी वर्णाक्षर अथवा संयुक्त अक्षर दिए गए हैं, इनको मिलाकर जीवों तथा उनके श्वसन अंगों से संबंधित शब्द बनाए जा सकते हैं, ठीक है। तो देखो वही मतलब आपको नंबर शब्द बनाने, तो मैं आपको सीधा यहाँ पर आंसर्स पे ले चलता हूँ, ठीक है। तो इसके आंसर कुछ आपके इस तरह से होंगे। पहले में आप लिखोगे देखो श्वास प्रणाली, पहले का उत्तर आपका क्या होगा, श्वास प्रणाली, जो यहाँ पर आप दिखाया कि कीटों की वायु नलियाँ, ठीक है। तो देखो इसमें आपको जो वर्ड मिलेंगे ना वो मैं आपको नीचे पहले ही दे दूंगा, ठीक है, वो आपको यहाँ पर ढूंढ लेने हैं। तो पहला यहाँ पर आप देखो श्वास प्रणाली है, पसलियाँ हैं, डायफ्राम है, तो इनको आपको इधर ढूंढना है, ठीक है। तो ये थोड़ा ऐसा काम है कि इसको आप खुद कर सकते हो, ठीक है, इतना कुछ नहीं, इसको बच्चों को काफ़ी ज़्यादा करने में मज़ा भी आता है, ठीक है। जैसे कि एक मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पर देखो अब ये बात करते करते मेरे को आप दिख गया यहाँ पर श्वास, देखो, ठीक है, रंध्र, ठीक है, ऐसे आप ढूंढ सकते हो। यहाँ पर कई सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी, फेफड़े, ये सारी चीज़ें, तो ठीक है ढूंढ लेना इन्हें। बाकी ये मिलेंगे आपको यहाँ पर, मैं इतना ही बताता हूँ। जैसे रंध्र मैंने ढूंढा, पसलियाँ, डायफ्राम, श्वास प्रणाली, और देखो श्वास रंध्र, फेफड़े, नासा द्वार, यीस्ट, तिलचट्टा, ये सब आपको यहाँ पर मिलेंगे। प्रश्न नौ देखो, पर्वतारोही अपने साथ ऑक्सीजन सिलेंडर ले जाते हैं क्योंकि, अब देखो पर्वतारोही यानी कि जो माउंटेनियर्स होते हैं, ठीक है, जो माउंटेन चढ़ते हैं वो अपने साथ क्या करते हैं, ऑक्सीजन सिलेंडर लेके जाते हैं। क्यों ले जाते हैं? तो देखो पाँच किलोमीटर से अधिक ऊंचाई पर वायु नहीं होती। अब देखो ऊपर की ओर जब आप चलते हो तो पाँच किलोमीटर से ऊपर जब आप जाते हो तो वहाँ पर वायु की कमी होने लग जाती है, ठीक है, तो वहाँ पर सांस लेने में उन्हें दिक्कत होगी, इसलिए वो ऑक्सीजन सिलेंडर लेके जाते हैं। वहाँ उपलब्ध वायु की मात्रा भी भूतल पर उपलब्ध वायु मात्रा से क्या होती है, कम होती है। वहाँ पर जो वायु होती है ना उसकी मात्रा कम होती है धरती से, भूतल जो होता है, ठीक है, नीचे। वहाँ वायु तथा भूतल के ताप से अधिक होता है, ठीक है, वायु तथा भूतल का जो ताप होता है ना उससे वहाँ पर ज़्यादा अधिक होती है, ठीक है। फिर देखो पर्वत पर वायु दाब भूतल की अपेक्षा अधिक होता है, पर्वत जो होता है उस पर वायु दाब भूतल की अपेक्षा ज़्यादा होता है। तो इन सब में से आपको एक बताना है, ठीक है। तो देखो सही उत्तर क्या था जो हमने सबसे पहले पढ़ा था, वहाँ उपलब्ध वायु की मात्रा भूतल पर उपलब्ध मात्रा से कम होती है, ठीक है, नॉर्मल सी बात है, तभी तो वो सिलेंडर ले जा रहे हैं यार, हमको और चीज़ों से मतलब नहीं है, सिलेंडर ले जा रहे हैं इसका मतलब उन्हें ऑक्सीजन की वहाँ पर दिक्कत हो रही होगी, ठीक है। तो यहाँ पर आपके सारे क्वेश्चन आंसर्स इस चैप्टर के कंप्लीट हो जाते हैं, ठीक है। तो क्लास सेवन्थ आप क्लास सेवन्थ के अदर सब्जेक्ट के question answer videos modern masterji के चैनल पर देख सकते हैं। आप सिंपली चैप्टर का नेम लिख के बाय modern masterji करके सर्च करेंगे तो आपको वीडियोस मिल जाएंगी। बाकी तब तक के लिए पढ़ाई करते रहें और modern masterji का नाम भी रोशन करें।